Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं निधि। आज मैं आपके लिए लेके आई हूं restaurant style dry paneer chilli की रेसिपी। ये रेसिपी बहुत ही Easy and Quick बनके तैयार हो जाती है। इसे आपने एक बार घर पर बना लिया तो आप कभी भी रेस्टोरेंट जाके इसे ऑर्डर नहीं करोगे, क्योंकि घर पे बनाना बहुत ही Easy है और कुछ टिप्स और ट्रिक्स के साथ बनाएंगे जिससे आपकी पनीर चिल्ली पहली बार में ही एकदम परफेक्ट बनेगी। तो चलो फ्रेंड्स, इस मज़ेदार सी रेसिपी को स्टार्ट करें। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से मुझे आपके लिए ढेर सारी नई नई रेसिपी लेके आने के लिए मोटिवेशन मिलता है। तो फ्रेंड्स, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलो फ्रेंड्स, रेसिपी को स्टार्ट करें। ड्राई पनीर चिली बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर पनीर लेंगे। पनीर को मैंने यहाँ पे लंबा लंबा कट करके तैयार किया है। अगर आप चाहो तो इसे स्क्वायर शेप में भी कट कर सकते हो। अभी हम ये पनीर को साइड में रखते हैं और एक मिक्सिंग बाउल ले लेते हैं। इसके अंदर हम डालेंगे टू टेबलस्पून जितना कॉर्नफ्लोर। आप यहाँ पे आरारोट भी ले सकते हो। अभी हम इसके अंदर डालेंगे वन टेबलस्पून जितना मैदा। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर या आरारोट नहीं है तो आप इसकी जगह पर चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हो। अभी हम इसे मिक्स कर लेते हैं और इसके अंदर हम डालेंगे पनीर को। अभी हम इसके ऊपर फिर से वन टेबलस्पून जितना कॉर्नफ्लोर को डालेंगे और बाउल को इस तरह से हाथ में पकड़ के इसे मिक्स करेंगे और इसे टॉस करेंगे, जिससे कॉर्नफ्लोर और मैदा अच्छे से इसके ऊपर चिपक जाएगा। पनीर फीका फीका नहीं लगे इसके लिए हम इसके ऊपर डालेंगे वन टेबलस्पून जितनी रेड कश्मीरी मिर्च को। रेड कश्मीरी मिर्च डालने से इसका कलर बहुत ही बढ़िया आएगा और स्पाइसीनेस मीडियम रहेगा। और थोड़ा सा हम इसके ऊपर नमक को डालेंगे। आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमें हाथ की मदद से इसे मिक्स नहीं करना है, इसे हमें टोस्ट करके ही करना है। अगर आप हाथ से करोगे तो पनीर बहुत ही सॉफ्ट होने की वजह से ये टूट जाने का डर रहता है। तो अभी हम पानी लेंगे और पानी के छींटे इसके ऊपर डालेंगे। इस तरह से पानी के छींटे डालने से मसाला और कॉर्नफ्लोर पनीर के ऊपर बहुत ही अच्छे से चिपक जाता है। एक ज़रूरी टिप्स, यहाँ पे हमें पनीर चिली बनाने के लिए कॉर्नफ्लोर और मैदा का कोई बैटर तैयार नहीं करना है। अक्सर लोग पनीर चिली बनाते हैं तो यहाँ पे बैटर तैयार करते हैं और बैटर के अंदर पनीर को डिप करके फ्राई करते हैं। अगर जो आपका बैटर गाढ़ा बन गया तो पकोड़ा जैसा बन जाता है और यहाँ पे बैटर जो पतला बन गया तो यहाँ पे पनीर क्या होता है, कढ़ाई के अंदर जाके चिपक जाता है। और इस तरह से आप पनीर चिली बनाओगे तो वो पनीर चिली एकदम परफेक्ट Restaurant Style नहीं बनेगी।
आप यहाँ पर देख सकते हो कि पनीर के ऊपर कॉर्नफ्लोर और मैदा का अच्छे से कोटिंग हो चुका है और इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है क्योंकि हमने इसके अंदर रेड कश्मीरी मिर्च का यूज़ किया है। पनीर यहाँ पे हमारा फ्राई करने के लिए तैयार है। गैस के ऊपर मैंने ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया है। यहाँ पे हमें पनीर को डीप फ्राई नहीं करना है, हमें यहाँ पर सेलो फ्राई ही करना है। ऑयल यहाँ पर हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू हाई रखना है और मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमें इसे फ्राई करना है। तो अभी हम इसके अंदर पनीर के एक एक करके सभी पीसेस को डालेंगे। यहाँ पे हम पनीर को दो बैच के अंदर फ्राई करेंगे। पनीर को ऑयल के अंदर डालने के बाद तुरंत यहाँ पे हमें चम्मच की मदद से इसे उलट पुलट नहीं करना है। आधी मिनट हो जाने के बाद ही हम इसे पलटाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो कि पनीर पैन के अंदर चिपका भी नहीं है और बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो रहा है। आप ये मेथड को फॉलो करके पनीर चिली बनाओगे तो एकदम परफेक्ट Restaurant Style बनेगा। ये पनीर ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सुपर सॉफ्ट बनता है। एक मिनट के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि पनीर बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अभी मैं इसे एक बाउल के अंदर निकाल देती हूँ और इसी तरह से मैं दूसरा पनीर भी फ्राई कर लेती हूँ। मैंने आपके साथ पहले इडली चिली की रेसिपी और ढेर सारी चाइनीज़ रेसिपी शेयर की हुई है, तो सभी की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो वहाँ जाकर आप देख सकते हो। यहाँ पे हमारा पनीर का दूसरा बैच भी फ्राई होके तैयार हो चुका है। अभी ये पैन के अंदर ऑयल है वो ज़्यादा है, तो वो ऑयल को हम एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं और यही पैन के अंदर हम यहाँ पे सॉस को तैयार करेंगे। ये पैन के अंदर मैंने चार टेबलस्पून जितना ऑयल को रहने दिया है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे ग्रीन चिली को। यहाँ पे मैंने स्पाइसी वाली ग्रीन चिली ली है। यहाँ पे दो नंग मैंने लिया था और इसे मैंने बीच में से कट किया है। और यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च लिया है और शिमला मिर्च को मैंने स्क्वायर शेप में कट किया है। तो अभी हम गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे सौते करेंगे। अगर आपके पास रेड और येलो वाला शिमला मिर्च है तो आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे मैंने छोटा सा एक बाउल जितना पत्ता गोभी को लिया है और इसे मैंने लंबा लंबा कट किया है। इसे हम अभी सौते करेंगे। सब्जियों को हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, क्रंची ही रखना है। यहाँ पर हम जैन पनीर चिली बना रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ पर अदरक का यूज़ नहीं करेंगे। तो इसके बदले में हम यहाँ पर डालेंगे ड्राई जिंजर पाउडर को। वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम डालेंगे और वन फोर टी जितना यहाँ पे हम डालेंगे काली मिर्च को।
सबको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अभी हमें इसके अंदर डालना है रेड चिली सॉस को। अगर आपके पास जैन वाला है तो आप इसके अंदर डाल सकते हो। अगर आपके पास रेड चिली सॉस घर पर अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पर एक बाउल के अंदर रेड कश्मीरी मिर्च को ले लीजिए और इसके अंदर डाल दीजिए थोड़ा सा पानी और अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसके अंदर डाल सकते हो। और वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हमें डालना है डार्क सोया सॉस को और टू टेबलस्पून जितना हम यहाँ पे डालेंगे टोमेटो केचप को और स्वाद के अनुसार हम यहाँ पर डालेंगे नमक को। सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हमें इसके अंदर डालना है कॉर्नफ्लोर का गोल। इसके लिए यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया और इसके अंदर टू टेबलस्पून जितना डालना है कॉर्नफ्लोर को और इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और ये गोल को हमें इसके अंदर डालना है। यहाँ पर हम ड्राई पनीर चिली बना रहे हैं, इसीलिए हमने यहाँ पर थोड़ा सा ही पानी का यूज़ किया है। अगर आप ग्रेवी वाला पनीर चिली बनाना चाहते हो तो इसके अंदर थोड़ा सा पानी ज़्यादा डाल दीजिए तो ये ग्रेवी वाला पनीर चिली बन जाएगा। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम को हम मीडियम करेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकाएँगे। आप यहाँ पर विनेगर डालना चाहते हो तो वन टेबलस्पून जितना विनेगर को डाल सकते हो। मैंने यहाँ पर विनेगर को नहीं डाला है। अगर आप यहाँ पर विनेगर डालना पसंद नहीं करते हो तो इसके ऑप्शन में आप यहाँ पर नींबू का जूस यूज़ कर सकते हो। अगर आप यहाँ पर विनेगर और नींबू का जूस दोनों नहीं डालना चाहते हो तो भी चलेगा, क्योंकि हमने यहाँ पे जो सॉसेज डाले हैं इसके अंदर ऑलरेडी पहले से ही विनेगर होता है, तो मैंने यहाँ पर विनेगर को नहीं डाला है। यहाँ पर मुझे थोड़ा सा थिक लग रहा है सॉस, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाला है। यहाँ पे हमारा सॉस पनीर चिली के लिए एकदम परफेक्ट तैयार हो चुका है। तो अभी हम इसके अंदर डाल देंगे पनीर को, जो हमने फ्राई करके तैयार किया है। अभी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमें ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो पनीर यहाँ पे हमारा सॉफ्ट हो जाएगा। तो पनीर के ऊपर सॉस अच्छे से कोट हो जाए इतना ही हमें यहाँ पर कुक करना है। अभी हम गैस को ऑफ कर देंगे। यहाँ पे हमारा पनीर चिली सर्विंग के लिए तैयार है। तो अभी हम इसे सर्विंग प्लेट के अंदर सर्व करेंगे। गर्मा गर्म पनीर चिली खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। घर के अंदर छोटी मोटी पार्टी हो या गेट टुगेदर हो, इसके अंदर आप पनीर चिली बना रहे हो तो पनीर को पहले से फ्राई करके रखो और सॉस को बना के रखो। और जब भी आपको सर्व करना है तभी आप पनीर को सॉस के अंदर डालो और गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए।
यहाँ पे हमारी super tasty restaurant style paneer chilli बनके तैयार हो चुकी है। इसे देखकर तो सबके मुंह में पानी आ गया होगा। तो क्या सोच रहे हो, फटाफट से जाइए किचन में और बनाइए पनीर चिली को। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और अपने सारे जैन फ्रेंडों तक ये रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और इसी तरह की नई नई जैन रेसिपी को देखने के लिए मेरी चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या सोच रहे हो, फटाफट से मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको पहले मिल जाएगी। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।